नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे रेवाड़ी शहर की, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमारे पास जो खबर आई थी बड़ी, रेवाड़ी में कोरोना के दो नए केस सामने निकल कर आए हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ दो तीन दिन पहले रेवाड़ी के अंदर जो कोरोना के एक भी मरीज नहीं था, मतलब एक भी एक्टिव केस नहीं था, जिसके बाद डीसी यशेंद्र सिंह ने मीटिंग करी थी और उसमें लोगों को ये समझाया था कि अभी भी मास्क जरूर पहने। हालांकि उन्होंने ये कहा था कि कोरोना का भी एक भी एक्टिव केस नहीं है, लेकिन स्थिति आगे कुछ भी हो सकती है। और जैसे उन्होंने कहा अगले दिन मंगलवार को दो कोरोना के केस सामने निकल कर आए हैं। तो आप लोग भी मास्क जरूर पहने, दो गज की दूरी जरूर मानें। इसके बाद जो अगली खबर है कि महिला के थैले से बीस हजार की नकदी साफ। मैं आपको बताता हूँ, ये धारवेड़ा की खबर है। धारवेड़ा के अंदर धारवेड़ा स्थित जो पीएनबी बैंक है वहाँ से एक महिला ने रुपए निकलवाए थे और उसके बाद दो साथी ठगों ने, चोरों ने उसके जो थैले से बीस हजार रुपये की नकदी साफ कर ली है। तो आप लोग भी बहुत सतर्क रहिए क्योंकि ये चोरों का जो ये धंधा ये काफ़ी बढ़ता जा रहा है। इसके बाद जो अगली खबर है कि रेवाड़ी में हुआ सड़क हादसा। देखिए, रेवाड़ी में सड़क हादसा हुआ, ये दो अलग अलग जगहों में आपको बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ पर ये हुआ है और कैसे। देखिए, पुलिस के अनुसार दी गई शिकायत, पुलिस ने जो बताया उसमें ये कहा गया है कि पंद्रह फरवरी को रात करीब दस बजे एक तो हांसा का निवासी और एक अलवर के गांव पाटन अहीर निवासी, वो दोनों बाइक पर सवार होकर जा रहे थे और एन एच थ्री फिफ्टी टू मतलब राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन सौ बावन से जा रहे थे और गांव पालावास के निकट बने फ्लाईओवर पर पहुंचे तो उनकी जो बाइक है वो एक खड़े एक खड़े ट्रक से टक्कर हो गई और उसके बाद हादसे में जब जैसे ही दोनों युवक के मतलब टक्कर हुई तो उनमें से एक व्यक्ति तो ज़्यादा घायल हो गया और एक थोड़ा कम। तो मैं आपको बताता हूँ जो ज़्यादा घायल हुआ था वहाँ पर उसको चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया है और एक व्यक्ति थोड़ा घायल हुआ है, उसकी अभी चल रही है हॉस्पिटल में। दूसरी ओर मैं आपको बता देता हूँ, एक रोहतक के गांव पटवापुर निवासी राकेश था और उसने ये अपनी शिकायत में ये कहा गया कि करीब चार महीने पहले वो खेतों में फसलों की रखवाली के लिए मतलब काम करता था। पंद्रह फरवरी की शाम को करीब आठ बजे वे पैदल सड़क के किनारे जा रहा था। इसी दौरान पीछे से बाइक पर आ रहे दो युवक, मतलब दो युवक पीछे से बाइक पर आए और उनसे उनकी टक्कर हो गई। और मैं आपको बताता हूँ जैसे ही टक्कर हुई तो वो व्यक्ति भी गिर गए और जो दो व्यक्ति बाइक पर आए थे वो भी गिर गए, जिनमें वो घायल भी हो गए। तो मैं आपको बताता हूँ जो व्यक्ति बाइक चला रहा था उसको मृत घोषित कर दिया गया और जो दो लोग हैं वो अभी घायल है और उनका उपचार चल रहा है हॉस्पिटल के अंदर। तो इसके बाद अगली खबर है, स्कूलों में मनाई बसंत पंचमी। देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि कई स्कूलों में बसंत पंचमी का त्यौहार उत्सव मनाया गया है और काफ़ी पेंटिंग हुई है, डांसिंग, सिंगिंग, ये सभी काम हुए हैं। जो आज की आखिरी खबर है कि खराब रोड से लोग परेशान। मैं आपको बता देता हूँ जो शहर के दिल्ली रोड पर पुलिस लाइन है उसके समीप जो फ्लाईओवर है उसके नीचे गड्ढे ही गड्ढे बहुत ज़्यादा है, जिन जो एक मैं आपको बता देता हूँ हादसे का कारण बन सकते हैं और वहाँ बन भी रहे हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि रोज़ाना जो हमारे पास खबर आ रही है उसमें पंद्रह से बीस वाहन चालक चोटिल हो रहे हैं उस गड्ढे के कारण। लेकिन नेशनल हाईवे जो अथॉरिटी की उसकी ओर से फ्लाईओवर के नीचे जो ये जर्जर पड़ी सड़क है, मतलब ये जो ख़राब सड़कें हैं, इनके छोटे हिस्सों को ठीक कराने का काम अभी तक नहीं किया जा रहा।
और ये जो उबड़ खाबड़ गड्ढे हैं इनसे पानी भी भरता है, जिससे आपको पता है पानी भरने से मच्छर वगैरह पैदा होते हैं। तो मतलब हर तरीके से ये गलत ही है। और मैं आपको बता देता हूँ कि अब सरकार को या जो भी मतलब है अथॉरिटी, नेशनल हाईवे अथॉरिटी, उनको कुछ ना कुछ हम कुछ ना कुछ कदम उठाना चाहिए और इनको ठीक करानी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जान बचाई जा सके। और आपको बता देता हूँ कि रेवाड़ी की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। रोजाना 11 बजे आपको रेवाड़ी की जितनी भी बड़ी खबरें होंगी वो मिलेंगी। धन्यवाद। और मैं आपको एक और बता देता हूँ कि हमारा Instagram page है, आप उसको भी फॉलो जरूर कर लें, क्योंकि वहाँ भी हम पोस्ट अब डालना स्टार्ट करेंगे। न्यूज़ से रिलेटेड वहाँ पर पोस्ट डलेगी और रेवाड़ी से पूरी रिलेटेड, तो आप उसको ज़रूर ज़रूर फॉलो कर ले। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देता हूँ। धन्यवाद।